वृत्तीय मार्ग पर साइकिल सवार जब साइकिल चलाता है तो वो जो कर्व्ड पथ होता है या वृत्तीय मार्ग का जो केंद्र होता है उस तरफ अपने आप को झुकाता है। तो आज हम बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट पर ही चर्चा करेंगे और वो जो एंगल है उस एंगल के लिए डेरिवेशन भी निकालेंगे। जब भी कोई साइकिल सवार वृत्तीय मोड़ के किनारे पर पहुंचता है तो हमें पता है कि वृत्तीय मार्ग पर किसी भी वस्तु को गति करने के लिए अभिकेंद्र बल की आवश्यकता होती है, जिसे हम सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। मतलब अगर कोई वस्तु वृत्तीय गति कर रही है, इसका मतलब यह है कि उसको कहीं से ना कहीं से अभिकेंद्र बल या सेंट्रीपिटल फोर्स मिल रहा है। तो स्पष्ट हुआ कि वृत्तीय गति के लिए अभिकेंद्र बल चाहिए, ठीक है। मतलब वृत्तीय मार्ग पर गति के लिए या उसको वृत्तीय मार्ग पर चलते रहने के लिए अभिकेंद्र बल की आवश्यकता होगी। तो वो साइकिल सवार जब वृत्तीय मोड़ के किनारे पर पहुंचेगा तो फिर उसको वृत्तीय मार्ग पर गति करना है, तो उसको क्या चाहिए? अभिकेंद्र बल चाहिए। अब जो, जो साइकिल का टायर है और जमीन है उसके बीच जो घर्षण बल है वो इस समय, मतलब वृत्तीय मोड़ के किनारे पर जब वो पहुंचता है तो इस समय इतना पर्याप्त नहीं होता कि वो ये जो घर्षण बल है ये उस अभिकेंद्र बल को प्रदान कर सके। तो फिर ये अभिकेंद्र बल या सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से मिलेगा कि साइकिल सवार आराम से इस वृत्तीय मोड़ को सुरक्षित ढंग से प्राप्त कर सके। तो फिर उसको क्या करना पड़ेगा? उसको मोड़ के केंद्र की ओर स्वयं को क्या करना पड़ेगा? अपनी साइकिल को क्या करना पड़ेगा? झुकाना पड़ेगा। तो वो क्या करता है कि ऐसे समय में वृत्तीय मार्ग पर साइकिल सवार स्वयं को क्या करता है, अपनी साइकिल को क्या करता है, मोड़ के केंद्र की ओर झुका लेता है। इससे क्या फायदा है? इससे जो अभिलंब प्रतिक्रिया होगी उसका जो क्षैतिज घटक होगा वो उसको वृत्तीय मार्ग में घूमने के लिए जरूरी अभिकेंद्र बल दे देगा। अभिकेंद्र बल ही उसको चाहिए तो वो कौन देगा? अभिलंब प्रतिक्रिया का क्षैतिज घटक उसको अभिलंब प्रदा-, बल प्रदान, अभिकेंद्र बल प्रदान कर देगा। कैसे करेगा? आइए इस पूरी बात को समझते हैं कि अभिलंब प्रतिक्रिया का क्षैतिज घटक उसको अभिकेंद्र बल कैसे प्रदान करेगा। तो यहां देखिए आप, इस चित्र में आप देखिए कि ये जो साइकिल सवार है इस तरीके से ये वृत्तीय मार्ग की ओर कहीं ये वृत्तीय मार्ग है तो इस वृत्तीय मार्ग पर वो गति करने के लिए स्वयं को ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर क्या करता है, झुका लेता है। और वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या को हम मान लेते हैं आर। तो ऐसे में आप देख रहे हैं कि वो आर त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पर जाने के लिए ऊर्ध्वाधर से स्वयं को कितने कोण पर झुकाता है, थीटा कोण पर, और इस तरीके से वो गति करने लगता है। तो यहां आप देख रहे हैं कि ऐसे में जो वो थीटा कोण पर जो स्वयं को अंदर की ओर झुका रहा है, तो जो यहाँ आप देखिए कि कितने सारे फोर्सेस यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो देखिए टायर जो है यहाँ है और थीटा एंगल पर ऊर्ध्वाधर से उसका क्या है, झुकाव है। तो जो अभिलंब प्रतिक्रिया है वो यहाँ है। देखिए आप, ये बिल्कुल यहाँ, ये टायर यहाँ ज़मीन को दबा रहा है और ये अभिलंब प्रतिक्रिया यहाँ ऊपर की ओर आ रही है, कैपिटल आर। और इस अभिलंब प्रतिक्रिया के दो घटक होंगे, एक आर कॉस थीटा और एक आर साइन थीटा। यहाँ एंगल थीटा है, ये एंगल भी थीटा होगा। तो ये आर कॉस थीटा आर का एक घटक और आर साइन थीटा आर का दूसरा घटक है। हम इसको अगर ऊर्ध्वाधर दिशा मान रहे हैं तो फिर आर कॉस थीटा को आप ऊर्ध्वाधर घटक बोलिएगा और आर साइन थीटा को क्षैतिज घटक बोलिएगा। तो ऐसे में आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा होगा कि इसको वृत्तीय मार्ग में घूमने के लिए जो अभिकेंद्र बल चाहिए, देखिए वृत्तीय मार्ग पर घूमने के लिए उसको क्या चाहिए, अभिकेंद्र बल चाहिए। तो ये अभिकेंद्र बल तो उसको किससे प्राप्त हो रहा है, आर साइन थीटा से ही प्राप्त हो रहा है। और आर साइन थीटा क्या है, आर का अभिलंब प्रतिक्रिया, आर का कौन सा घटक है, क्षैतिज घटक है। तो ये देखिए, ये बात जो मैंने अभी आपको कही थी कि अभिलंब प्रतिक्रिया का क्षैतिज घटक उसको आवश्यक अभिकेंद्र बल प्रदान कर देगा। तो अभिलंब प्रतिक्रिया आर का जो क्षैतिज घटक है वो है आर साइन थीटा, और वो उसको वृत्तीय मार्ग में घूमने के लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल प्रदान करेगा। तो अभिकेंद्र बल का फार्मूला हम जानते हैं एम वी स्क्वायर बटे आर होता है। तो M V square upon R कौन प्रोवाइड करेगा, आर साइन थीटा प्रोवाइड करेगा। एम क्या है, साइकिल सहित सवार का जो द्रव्यमान है वो एम है, वी जो है वो साइकिल सवार की क्या है, चाल है, और आर इस वृत्तीय मार्ग की क्या है, त्रिज्या है। तो देखिए साइकिल सवार इस तरीके से आ रहा है तो वो अपने आप को ऐसे ऐसे इस ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर झुकाता है। तो ये आपने देखा कि यहाँ आर जो है वो वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या है, रेडियस ऑफ कर्व्ड पथ, और वी साइकिल सवार की चाल है, एम जो है वो साइकिल सवार का साइकिल सहित द्रव्यमान है। तो इसको जो जरूरी अभिकेंद्र बल होगा, इसको वृत्तीय मार्ग में घूमने के लिए, देखिए वृत्तीय मार्ग में घूमना चाहता है तो जो जरूरी अभिकेंद्र बल होगा वो कौन प्रदान करेगा, वो प्रदान करेगा ये अभिलंब प्रतिक्रिया आर का जो क्षैतिज घटक है आर साइन थीटा, वो उसको क्षैतिज दिशा में जो घटक है, इसलिए हम उसको क्षैतिज घटक बोल रहे हैं, तो वो उसको प्रदान करेगा। तो देखिए R sine theta is equal to हो जाएगा एम वी स्क्वायर बटे आर, जो अभिकेंद्र बल का सूत्र है हमारा M V square upon R. कौन प्रदान करेगा वो, आर साइन थीटा उसको प्रदान कर देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां तक हमने देख लिया कि ये जो अभिकेंद्र बल है वो आर साइन थीटा प्रदान कर रहा है, तो R sine theta is equal to M V square बटे आर. अब देखिए इसके बाद में देखिए कि जो ये अभिलंब प्रतिक्रिया का जो ऊर्ध्वाधर दिशा में घटक है, ऊर्ध्वाधर घटक आर कॉस थीटा, ये क्या कर रहा है, देखिए इस भार को संतुलित कर रहा है, साइकिल सहित सवार के भार को क्या कर रहा है, संतुलित कर रहा है।
तो ये अभी हमने बात की थी कि एम जो है वो साइकिल सवार का, साइकिल सहित द्रव्यमान है, तो ये एम जी जो है उसका भार है। तो ये आर कॉस थीटा क्या कर रहा है, अभिलंब प्रतिक्रिया आर का ये कौन सा घटक है, ऊर्ध्वाधर घटक है। ये क्या कर रहा है, साइकिल सहित इस सवार के भार को क्या कर रहा है, संतुलित कर रहा है, मतलब एम जी को संतुलित कर रहा है, एम जी को बैलेंस कर रहा है। तो R cos theta is equal to हो जाएगा एम जी। तो अब ऐसे में देखिए R sine theta is equal to M V square upon R हुआ है और R cos theta is equal to हुआ है एम जी। मतलब इस अभिलंब प्रतिक्रिया आर के, अभिलंब प्रतिक्रिया जो आर हुई है, इसी के एक घटक आर साइन थीटा ने आवश्यक अभिकेंद्र बल दे दिया और इसी के एक घटक आर कॉस थीटा ने इस साइकिल सहित सवार के भार को क्या कर लिया, संतुलित कर लिया। और आपको ये ध्यान रखना है कि वो ऊर्ध्वाधर के साथ थीटा कोण पर इस तरीके से साइकिल सवार ने अपने आप को क्या किया है, झुकाया है। किधर, वृत्ति मार्ग के केंद्र की ओर। ये देखिए इस तरीके से वृत्ति मार्ग बन सकता है, तो ये इसका केंद्र होगा। ये मार्ग इस तरीके से है, ये देखिए अगर आप इस सड़क मान लें इसको तो ये इस टाइप की सड़क होगी। तो यहाँ ये अपने आप को वृत्ति मार्ग के केंद्र की ओर क्या करता है, झुका लेता है। कितने से, ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर। तो आपने कहा फिर अभिलंब प्रतिक्रिया आर के दो घटक R sine theta R cos theta. R sine theta वृत्ति मार्ग के लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल प्रदान करेगा, एम वी स्क्वायर बटे आर देगा, और आर कॉस थीटा जो है वो साइकिल सहित सवार के भार को संतुलित करेगा, तो R cos theta is equal to M G हो जाएगा। अब आप समीकरण एक में जो है समीकरण दो का भाग लगा दीजिए, मतलब इसमें इसका भाग लगा दीजिए, तो इनको ऐसा कैसा लिखकर भाग लगाइएगा। तो ये हो गया आर साइन थीटा में आर कॉस थीटा का भाग और M V square upon R में एम जी का भाग। एम से एम कैंसल, आर से आर कैंसल और साइन अपान कॉस हो गया टेन, आर से आर कैंसल, एम से एम कैंसल, तो टेन थीटा की value I V square upon R G. मतलब ये जो एंगल है, जिस एंगल पर आप झुक रहे हैं, तो वो V square upon R G के टेन, उसका जो टेंजेंट है वो V square upon R G के इक्वल है। मतलब थीटा अगर आप निकालना चाहें तो ये हो जाएगा tan inverse V square upon R G. तो यहाँ आप एक बात देख रहे होंगे कि अगर आपको, क्योंकि देखिए आपको वृत्ति मोड़ को अगर सुरक्षित पार करना है तो आपको थीटा को कम रखना चाहिए, कम से कम रखना चाहिए। तो अब थीटा कम से कम कैसे होगा, मतलब हम कम से कम झुकें और वृत्ति मार्ग पार हो जाए, ये होना चाहिए। तो फिर इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए आप कि आपको ये वी को कम रखना पड़ेगा, मतलब थीटा कम हो इसके लिए ज़रूरी है कि वी कम हो, मतलब जो साइकिल सवार की चाल है वो साइकिल सवार की चाल को आपको क्या करना पड़ेगा, कम रखना पड़ेगा, मतलब स्पीड ऑफ cyclist कम होना चाहिए। और साथ में ये जो आर है, ये आर देखिए यहाँ तो ये बटा में है, देखिए ये ऊपर है तो ये इसको ये कम तो ये भी कम, अब आर को ज़्यादा रखेंगे तो ये कम होगा, मतलब आर मतलब इस वृत्तीय मार्ग की जो त्रिज्या है उसको क्या करना पड़ेगा, आपको ज़्यादा रखना पड़ेगा। अब वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या मतलब जिस, जिस वृत्त पर ये साइकिल सवार जा रहा है, मतलब उसको हमेशा क्या करना पड़ेगा कि रास्ते से दूरी पर जाना पड़ेगा, जैसा कि अभी वो चल रहा है, ये ज़्यादा अच्छा है। अगर ये जितना पास में आएगा, अब देखिए अगर वो पास में आ जाएगा तो फिर ये थीटा उतना ज़्यादा बढ़ेगा। देखिए अब मैं इसको ऐसे और मोड़िए, देखिए इसको, तो ये थीटा तो और बढ़ता चला जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि वो उसको अगर वृत्तीय मार्ग की इसको क्या करना है, अगर सुरक्षित पार करना है तो जो रेडियस है उसको ज़्यादा रखना पड़ेगा, मतलब उसको दूर से, मतलब वृत्तीय मोड़ के दूर से, मतलब केंद्र से दूर से उसको आ, घूमना चाहिए, मतलब मुड़ना चाहिए, क्योंकि वो जितना वृत्तीय मोड़ के पास में आता जाएगा उसको आपने आपने देखा होगा वो जो आ, रेसिंग बाइक्स वाले होते हैं जो, तो वो क्या करते हैं कि बहुत पास में आते हैं और बहुत एंगल को बड़ा कर लेते हैं, मतलब ये ऊर्ध्वाधर से उनका कोण बहुत बड़ा हो जाता है और वो वृत्तीय मोड़ के बहुत पास में आ जाते हैं और स्पीड से टर्न लेते हैं, उनको प्रैक्टिस होती है। और दूसरा वो पास में इसलिए आ जाता है ताकि छोटे पथ पर उनको मूवमेंट करना पड़े और वो उसको अभिकेंद्र बल को एडजस्ट करने के लिए इस एंगल को क्या कर लेते हैं, बड़ा कर लेते हैं, तो वो घूम पाते हैं। लेकिन नॉर्मली हमें जो है एंगल को हमेशा छोटा रखकर वृत्तीय मोड़ पार करना है, तो फिर एंगल अगर छोटा रखना है तो हमें चाल कम करना चाहिए, स्पीड ऑफ cyclist कम से कम हो, और जो है वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या या रेडियस ऑफ कर्व्ड पथ है ये अधिक से अधिक हो। तो इसका मतलब ये कि उसे जो सेंटर है उससे काफ़ी दूर से, मतलब उस मोड़ मतलब जो सड़क है उसके किनारे से उसको, दूर वाले किनारे से उसको घूमना चाहिए। तो इस तरीके से वृत्तीय मोड़ पर साइकिल सवार की गति के लिए आ, वो उसको आवश्यक अभिकेंद्र बल भी मिल जाएगा और वो सुरक्षित पार भी कर लेगा। धन्यवाद।